हेलो दोस्तों, आपका न्यू STUDY ZONE में स्वागत है। आज हम आपके सामने UPSSSC द्वारा 2021 में पूछे गए प्रश्न लेके आए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो सभी लोग लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जब वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तो उत्तल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है? वास्तविक और सीधी, आभासी और सीधी, आभासी और उल्टी, वास्तविक और उल्टी। तो जब हम वस्तु को अनंत पर रखते हैं और दर्पण कौन सा हो, उत्तल दर्पण हो, तो जो हमारा प्रतिबिंब है वो आभासी और सीधा बनता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम क्रिप्टोगैमिक गैर बीज वाले पौधे उद्यान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया था? तमिलनाडु, केरल, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश। तो इसका आंसर राइट होगा आपका उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा। उत्तराखंड के देहरादून के चकराता शहर में किया गया था। इस उद्यान में लाइकेन, फर्न और कवक की लगभग 50 प्रजातियों का आवास होगा। पादप जगत को उप जगत में विभाजित किया गया है क्रिप्टोगैम और फेनरोगैम में। क्रिप्टोगैम में बीज रहित पौधे होते हैं जबकि फेनरोगैम में बीज वाले पौधे होते हैं। तो क्रिप्टोगैम में आपके बीज रहित और फेनरोगैम में बीज वाले पौधे होते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीसी का जीवन काल लगभग कितना होता है? तो आरबीसी का जीवन काल 120 दिन का होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट होगा यहाँ पर। यह हृदय तथा रुधिर वाहिनियों में होकर संपूर्ण शरीर में लगातार प्रवाहित होता है। रुधिर के दो अवयव हैं, प्लाज्मा और रुधिर कणिकाएं या रुधाणु, प्लेटलेट्स जिन्हें हम बोलते हैं। रुधिर कणिकाएं तीन प्रकार की होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। ठीक है, तो रुधिर कणिकाएं हमारी कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। जिसमें से आरबीसी का जो आपका जीवन काल होता है वो 120 दिन का होता है। एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है और इसकी मृत्यु जो है प्लीहा में होती है। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में, मृत्यु प्लीहा में। इसीलिए प्लीहा को क्या कहा जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान या कब्रगाह कहते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट है, 120 डेज।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी मास्टर ग्रंथि है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो हमारी पिट्यूटरी ग्रंथि जो है हमारी मास्टर ग्रंथि है, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। इस ग्रंथि से टी एस एच हार्मोन निकलता है। टी एस टी एस एच का फुल फॉर्म है thyroid stimulating hormone. S T H, A C T H, G T H, F S, ये सभी हमारे हार्मोन्स स्रावित होते हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ी ग्रंथि अगर पूछा जाए तो यकृत, और मास्टर ग्रंथि हमारी पिट्यूटरी ग्रंथि है। अग्नाशय हमारी मिश्रित ग्रंथि है। पीनियल ग्रंथि हमारी जैविक घड़ी कहा जाता है इसको, जैविक घड़ी हमारी पीनियल ग्रंथि होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजली के बल्ब में आमतौर पर निम्न में से कौन सी गैस भरी होती है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या असक्रिय नाइट्रोजन, यानी इनएक्टिव नाइट्रोजन। तो बिजली के बल्ब में आपकी कौन सी गैस भरी होती है? Inactive nitrogen. Option number D हमारा राइट हो जाएगा। यानी ये हम कह सकते हैं अक्रिय गैसें, जितनी भी हमारी अक्रिय गैसें हैं, अक्रिय गैसें हमारी बल्ब में, बिजली के बल्ब में भरी हुई होती हैं। ठीक है, अक्रिय गैस जैसे हमारी ग्रुप 18 के एलिमेंट और ऑर्गन, ये सारे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हम डी हमारा राइट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट, क्वार्ट्ज क्रिस्टल जो सामान्यतः क्वार्ट्ज घड़ियों आदि में प्रयुक्त होते हैं रासायनिक रूप से हैं। ये जो क्वार्ट्ज क्रिस्टल है ये क्या है आपको ये बताना है। सोडियम सिलिकेट है, जर्मेनियम ऑक्साइड और सिलिकॉन डाइऑक्साइड का मिश्रण है, या सिलिकॉन डाइऑक्साइड या जर्मेनियम ऑक्साइड। तो ये आपका सिलिकॉन ऑक्साइड होते हैं क्वार्ट्ज क्रिस्टल आपके। ऑप्शन सी आपका राइट होगा। सिलिकॉन ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है? सिलिकॉन का होता है S I oxide O two. तो एस आई ओ टू हमारा यहाँ पर सिलिकॉन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला होगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ब्लैक फंगस का नैदानिक क्लिनिकी नामक क्या है? ये आपसे पूछा है, नाम क्या है, यानी ब्लैक फंगस का क्लिनिकली नेम क्या है ये आपसे पूछा है। नख कवकता, म्यूकरमाइकोसिस, त्वचीय कैंडिडियासिस, टीनिया कॉर्पोरिस। तो यहाँ पर आपका म्यूकरमाइकोसिस जो है आपका ब्लैक फंगस का नाम होता है clinically. Clear? Option B right है, इंपॉर्टेंट है, ये कहीं पूछा गया। ये सारा जितने भी मैं पेपर दिखा रही हूँ 2021 का है ये।
नेक्स्ट, भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का काल क्रमानुसार सही क्रम क्या है? शेरशाह सूरी, अकबर, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश। तो इनको आपको सही क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले आप क्या आएंगे? इल्तुतमिश, ऑप्शन फोर, तो सी और डी आपका कट गया। उसके बाद आपका क्या आएगा? अलाउद्दीन खिलजी यानी थर्ड, तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। इल्तुतमिश हमारे किस वंश के थे? गुलाम वंश के थे ये हमारे, ठीक है। बारह सौ ग्यारह से बारह सौ छत्तीस तक इनका शासन था। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश के थे, बारह सौ छियानबे से तेरह सौ सोलह तक इनका शासनकाल था। शेरशाह सूरी सूरी वंश के थे यानी मुगल वंश के थे पूरे, पाँच सौ, पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पैंतालीस तक इनका शासनकाल था। अकबर हमारे मुगल वंश के थे, पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच ईस्वी तक इनका शासन था, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। पहले इल्तुतमिश आए, फिर खिलजी वंश, फिर आपके शेरशाह सूरी, उसके बाद आपके मुगल वंश आए थे। ऑप्शन बी आपका राइट हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से संत शिवाजी के समकालीन थे? तो संत शिवाजी के समकालीन कौन था? तुकाराम थे। ऑप्शन ए हमारा राइट होगा। शंकराचार्य जो संत थे ये आपके कार्य क्षेत्र इनका क्या था? संपूर्ण भारत का था। मत इनका अद्वैतवाद था। चैतन्य जो है सोलह चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ चौंतीस तक रहे थे। ये बंगाल का इनका कार्य क्षेत्र था वैष्णव मत से। तुकाराम हमारे सोलह सौ आठ से सोलह सौ पचास तक थे। महाराष्ट्र इनका कार्य क्षेत्र था। वारकरी मत इनका मत जो था वो वारकरी था। नामदेव बारह सौ सत्तर से तेरह सौ पचास तक महाराष्ट्र इनका कार्य क्षेत्र था और मत इनका निर्गुण था। तो ऑप्शन ए हमारा राइट है, संत शिवाजी के समकालीन तुकाराम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Clive, Lord Warren Hasting, Lord Lytton, Lord Ripon. तो अभी मैंने ये एक क्लास में आपको ये सारे बताए थे। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल आपके लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग थे। ऑप्शन बी हमारा राइट है यहाँ पर। वॉरेन हेस्टिंग का जो समय काल था वो सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी के बीच था। इनका कार्य क्या था? कलकत्ता में एक मदरसा की स्थापना इन्होंने की थी। लॉर्ड लिटन का अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी तक थे ये समयकाल। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट इन्होंने लागू किया था। आप इसका मुझे सन बताइए, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का।
लॉर्ड रिपन आपके 1880 से चौरासी तक थे। प्रथम नियम जनगणना एवं प्रथम कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी, यानी जो आपकी जनगणना है वो अठारह सौ बहत्तर में स्टार्ट हुई, लेकिन दशकीय आधार पर लॉर्ड रिपन के शासनकाल में अठारह सौ इक्यावन में हुई थी। लॉर्ड क्लाइव जो थे, अगर पूछा जाए बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन था तो लॉर्ड क्लाइव थे। फिर 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया, इसमें बंगाल का गवर्नर का नाम बदल करके क्या कर दिया गया, बंगाल के गवर्नर जनरल का पद कर दिया गया। वही आपके सबसे पहले कौन बने थे, वॉरेन हेस्टिंग। फिर 1833 का चार्टर एक्ट आया, उसमें बंगाल के गवर्नर जनरल का नाम बदल करके भारत का गवर्नर जनरल कर दिया गया। उसके बाद भारत के गवर्नर जनरल का नाम बदल करके वायसराय कर दिया गया। और आपसे पूछा जाएगा प्रथम वायसराय कौन थे, तो लॉर्ड कैनिंग थे। तो यहाँ पर आपका आंसर पता चल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरक संहिता संबंधित है राजनीति, चिकित्सा, वास्तुकला, गणित। तो चरक संहिता आपकी चिकित्सा से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? कलिंग युद्ध आपका 261 में हुआ था, राइट। शक संवत की शुरुआत 78 एडी में थी, ये भी आपका सही है। मुस्लिम युग की शुरुआत 622 ईस्वी में हुई थी, ये भी आपका सही है। औरंगजेब की मृत्यु 1709 में हुई थी, नहीं, कब हुई थी? 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हुई थी। वह मुगल वंश का अंतिम प्रतापी बादशाह था। इसका मकबरा कहाँ है औरंगजेब का? औरंगाबाद में बना हुआ है। औरंगजेब ने औरंगाबाद में अपनी पत्नी राबिया और दौरानी की स्मृति में ताजमहल की तरह मकबरा बनवाया था। लाल किले के भीतर मोती मस्जिद बनवाई। और 78 ईसा पूर्व में शक संवत की शुरुआत कुषाण शासक कनिष्क ने की थी। तो ये पूछा जाए शक संवत की शुरुआत 78 एडी में हुई थी और किसने की थी? कुषाण शासक कनिष्क ने की थी। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट हो गया, यही आपका मिसमैच है। नेक्स्ट, इनमें से किसे भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। तो ग्रैंड ओल्ड मैन हमारे कौन है? दादा भाई नौरोजी हैं। इन्होंने 1851 में रहनुमाई मायदायान सभा राष्ट्र गुफ्तार पत्र अठारह में ईस्ट इंडियन एसोसिएशन लंदन की स्थापना, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे, 1906 तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने। ये भी पूछा जा सकता है दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने, तो तीन बार बने थे ये सबसे ज्यादा। इनकी प्रसिद्ध रचना कौन सी? Poverty and sorry poverty and un British rule in India इनकी जो है रचना है। इसका रचना इनकी अलग से पूछी जा सकती है, इंपॉर्टेंट है आपकी। Poverty and un British rule in India जो है दादा भाई नौरोजी की है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 1915 से 16 में किसके नेतृत्व में दो होम रूल लीग शुरू हुई? एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक, तिलक और लाला लाजपत राय, तिलक और विपिन चंद्रपाल, तिलक और अरविंद घोष। तो 1915 से 16 में किसके नेतृत्व में दो होम रूल लीग शुरू हुई? एनी बेसेंट और Lokmanya Tilak. Option number A हमारा राइट है यहाँ पर। अप्रैल 1916 में तिलक तथा सितंबर 1916 में एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की। तिलक ने मराठा एवं केसरी तथा एनी बेसेंट ने कॉमनवेल एवं न्यू इंडिया नामक समाचार पत्र निकाले। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? तो एनी बेसेंट जो है कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं, जो 1917 में इन्होंने अध्यक्ष बनी थी, जबकि तिलक कांग्रेस के कभी भी अध्यक्ष नहीं बने थे। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिलान करें। ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज, सत्य शोधक समाज। तो ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? दया ब्रह्म समाज के संस्थापक जो है राजा राम मोहन रॉय है। कहाँ है? ऑप्शन ये थ्री। तो ब्रह्म समाज जो है राजा राम मोहन रॉय। रामकृष्ण मिशन ये विवेकानंद जी हैं, तो बी का वन हो जाएगा। आर्य समाज आपका किसने संस्थापक हैं आर्य समाज के? तो आर्य समाज के हैं आपके सरस्वती, दयानंद सरस्वती सेकेंड, एंड सत्य शोधक जो है ज्योतिबा फूले। तो डी का फाइव, डी का फाइव तो दो में है, तो ए और बी आपका चला गया, बच्चा C and D. And Brahmo Samaj का राजा राम मोहन रॉय, तो दोनों में ए ए है, सही है। रामकृष्ण मिशन वन होगा, यानी बी का वन, तो ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा यहाँ पर। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन रॉय, सन है 1828। आर्य समाज दयानंद सरस्वती 1875। रामकृष्ण मिशन विवेकानंद 1897। सत्यशोधक समाज ज्योतिका ज्योतिबा राव फुले 1873 में इन्होंने किया था। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी यहाँ पे राइट हो गया। नेक्स्ट।
करो या मरो का नारा किसने दिया? तो करो और मरो का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने दिया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा राइट है। महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के समय ये आपका नारा दिया था, करो या मरो। यह आंदोलन 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। तो सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था, करो या मरो का नारा गांधी जी ने दिया था 1942 में। ऑप्शन डी हमारा राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया तो इस पद का प्रस्ताव किसे दिया गया? जवाहरलाल नेहरू, पट्टाभि सीतारमैया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जेबी कृपलानी। तो यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आएंगे आपके ऑप्शन नंबर सी। 1939 में कांग्रेस अध्यक्ष पद के चयन हेतु मतभेद उत्पन्न हो गया था। हुआ क्या था? बोस और पट्टाभि सीतारमैया के मध्य चुनाव हुआ, बोस इसमें जीत गए थे, परंतु कांग्रेस जो कार्यप्रणाली थे वो सदस्य एवं गांधी जी के विरोध स्वरूप उन्हें पद से इस्तीफा दे दिया। जो बोस जी थे ये जीत गए थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। बोस के पद त्याग के बाद कौन बना था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस कार्यप्रणाली के अध्यक्ष बनाए गए। ठीक है, तो इलेक्शन जो कांग्रेस जो हुआ था वो किसके किसके बीच हुआ था? बोस और पट्टाभि सीतारमैया के बीच। बोस जीत गए थे बट ये गांधी के विरोधी थे, तो इन्होंने मतलब इनके विरोध में खड़े हुए थे, तो यहाँ पर इन्होंने इस्तीफा दे दिया कांग्रेस के अध्यक्ष के पद से। उसके बाद आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने। इस घटना को क्या कहा जाता है? त्रिपुरी संकट के नाम से जाना जाता है। तो त्रिपुरी संकट कौन सी घटना है आपकी? 1939 कांग्रेस का अधिवेशन। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन, सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये आपकी चेनाब नदी पर स्थित है। चेनाब की तीन मेन है, सलाल, दुलहस्ती, बगलियार। ठीक है, व्यास परियोजना व्यास नदी पर है, रंजीत सागर बांध रावी नदी पर है, सलाल बिजली परियोजना चेनाब नदी पर, तुलबुल झेलम पर, दुलहस्ती चेनाब, बगलिहार चेनाब। तो ये सभी आपकी परियोजना के नाम बता दिए। तो ऑप्शन सी हमारा राइट हो गया, सलाल आपकी चेनाब नदी पर है। बसंत विषुव होता है 21 मार्च, 18 जून, 23 सितंबर, 22 सितंबर दिसंबर। तो विषुव जो है, वसंत विषुव जो है आपका 21 मार्च को होता है। ऑप्शन ए हमारा राइट होगा।
इस समय होता क्या है? सूर्य भूमध्य रेखा पर लंबवत चमकता है। इस समय उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है, ठीक है, इसीलिए इसे वसंत विषुव कहा जाता है 21 मार्च को। ऑप्शन ए हमारा राइट है। नेक्स्ट, राजस्थान में खेतरी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? जस्ता, इस्पात, तांबा, एल्युमिनियम। तो राजस्थान में खेतरी जो परियोजना है ये आपकी तांबा के लिए प्रसिद्ध है, कॉपर के लिए। यह है कहाँ? राजस्थान का ये झुंझुनू जिले में स्थित है। खेतरी नगर का निर्माण भारत सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने किया था। तो ऑप्शन सी हमारा राइट है, खेतरी परियोजना राजस्थान में है और ये कॉपर के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है आपका कहाँ पर? मध्य प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, केरल। कहाँ पर है? असम में है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ है? नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में पेरियार, केरल, सुंदरवन, पश्चिम बंगाल। तो ऑप्शन यहाँ पर बी आपका राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालयी नदी तंत्र की नदियां हैं? कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी। तो यहाँ पर आपकी गंगा, जब नदी तंत्र हिमालय का पूरा पढ़ते तो आपने गंगा का पढ़ा है, ब्रह्मपुत्र का पढ़ा है, कावेरी और गोदावरी ये आपकी उसमें नहीं आती हैं हिमालय नदी तंत्र में, ठीक है। ये दक्षिण भारत की नदियां हैं आपकी गोदावरी और कावेरी। तो यहाँ पे सेकंड एंड थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि बी, सेकंड और थर्ड सही है, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसी में आपका सेकंड और थर्ड है, ठीक है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र हिमालय नदी तंत्र की नदियां हैं, जबकि कावेरी और गोदावरी जो है दक्षिण भारत की नदियां हैं। गंगा नदी का उद्गम स्थल अगर पूछेगा तो ये उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले से गोमुख के निकट गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, और ब्रह्मपुत्र नदी जो है आपकी तिब्बत के मानसरोवर झील से चेम युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। तो ये पूछा जाता है क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्घाटन आपका उद्गम कहाँ से है? चेम युंगडुंग ग्लेशियर से। और गोदावरी नदी का आपका जो उद्गम स्थल है वो पश्चिमी घाट के त्र्यंबक पहाड़ी से हुआ है। कावेरी नदी का उद्गम पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से हुआ है। तो चारों का आपका उद्गम स्थल बता दिया गया, यहाँ पे ऑप्शन बी राइट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट, बैंक दर का अर्थ है साहूकार द्वारा ली जाने वाली ब्याज दर, अनुसूचित बैंकों द्वारा ली जाने वाली ब्याज दर, बैंकिंग संस्थाओं के लाभ की दर, देश के केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। तो ये ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। बैंक दर आपकी देश के केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
यदि आरबीआई नगद कोषानुपात को घटा दे तो साख सृजन पर क्या असर पड़ेगा? If RBI reduce the cash reserve ratio, what will happen to do to the credit creation? कोई असर नहीं होगा, घट जाएगी, बढ़ जाएगी, इनमें से कोई नहीं। तो ये बढ़ जाएगी आपकी साख सृजन, ठीक है, क्रेडिट क्रिएशन जो है आपकी ये बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में संसाधनों पर निजी अधिकार होते हैं और सार्थक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य लाभ अर्जित करना होता है? पूंजीवादी, समाजवादी, मिश्रित, वैश्विक। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, पूंजीवादी। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में संसाधनों पर निजी क्षेत्र का अधिकार होता है और आर्थिक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य लाभ अर्जित करना होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौ रुपए का नोट किसके द्वारा हस्ताक्षरित होता है, यानी किसका साइन होता है सौ रुपए के नोट पर? तो आरबीआई के गवर्नर का। उस दिन मैंने दस रुपए के नोट पर बताया था, उस पर भी आरबीआई गवर्नर का, यानी एक रुपए से बड़े सभी नोटों पर आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है और एक रुपए के जो नोट पर वित्त मंत्रालय के वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फेमा का पूर्ण रूप, फेमा का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो यहाँ पर फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट आपका फेमा का फुल फॉर्म है। ये कौन सा एक्ट है? 1973 का एक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान में जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता किसमें शामिल है? राज्य सूची में, समवर्ती सूची में, संघ सूची में, इनमें से कोई नहीं। तो जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता आपकी राज्य सूची में शामिल है। सूचियां आपकी किस अनुसूची में है? तो सातवीं अनुसूचियों में आप, सातवीं अनुसूची में आपकी तीनों सूचियां दी हुई हैं। तीन प्रकार की सूची होती है, राज्य, समवर्ती और संघ सूची। तो यहाँ ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत में पंचायती राज व्यवस्था इसके अंतर्गत रखी गई है। पंचायती राज व्यवस्था किसके अंतर्गत रखी गई है? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, इनमें से कोई नहीं। तो पंचायती राज व्यवस्था आपकी राजनीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत रखी गई है।
भाग चार राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में अनुच्छेद 40 में की गई है इसकी बात। संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार, भाग तीन में आपके मूल अधिकार हैं जो आर्टिकल 12 से 35 तक हैं। भाग चार में आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं जो आर्टिकल 35 से 51 तक है। फिर इसी का भाग चार का खंड का में आपके बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़े गए थे आपके, वो आर्टिकल 51 ए में है। क्लियर? तो ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है जो कि संबंधित है आर्टिकल 21 ए से 19 से 29 13 में से कोई नहीं। तो शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है आपका आर्टिकल 21 ए से संबंधित है। छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से ये जोड़ा गया था। आर्टिकल 19 जो है वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है। आर्टिकल 29 में संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार दिए हुए हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हमारा राइट हो जाएगा, आर्टिकल 21 ए। नेक्स्ट, निम्न में से किसने संविधान सभा के में उद्देश्य प्रस्ताव रखा? तो जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा 9 दिसंबर 1946 को। बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। बी एन राव संवैधानिक सलाहकार की भूमिका का निर्वहन। तो आपसे पूछे जाए प्रारूप समिति के अध्यक्ष अंबेडकर जी थे और संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित निहित हैं? एक आर्टिकल 21 में, आर्टिकल 24 में, आर्टिकल 29, इनमें से कोई नहीं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित के निहित हैं? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा 29, आर्टिकल 29। आर्टिकल 21 आपका क्या कहता है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। आर्टिकल 24 क्या कहता है? 14 वर्ष से कम आयु के बालकों को कारखानों और खाद्यान्नों के मतलब काम करने के लिए नहीं लगाया जाएगा, प्रतिबंध लगेगा। आर्टिकल 29 क्या है? भारत के क्षेत्र में रहने वाले किसी भी अल्पसंख्यक वर्ग द्वारा अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण किया जाएगा। यह आर्टिकल 29 में है। तो यही आपका अल्पसंख्यकों के हित में निहित है, आर्टिकल 29। नेक्स्ट।
एंड ये लास्ट स्लाइड है शायद। 26 आपका ठोस चालक में धारावाहक होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन। तो धारावाहक आपके मुक्त फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होता है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। थॉम्सन ने वे इलेक्ट्रॉन द्वारा परमाणु के किसी कक्षा में नहीं होते बल्कि स्वतंत्र होते हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन है वो कक्षा में ना होकर के स्वतंत्र होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन कहते हैं। ऑप्शन सी हमारा राइट है। नेक्स्ट, प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? वर्ष जरूर लगा है बट प्रकाश वर्ष आपका दूरी का मात्रक है। एक वर्ष में मापी गई रॉकेट की गति, एक वर्ष में निर्वात में ध्वनि द्वारा चली गई दूरी, एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी, हवाई जहाज की गति। तो ये दो तो गलत ही हो जाएंगे। अब निर्वात में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी या एक वर्ष में निर्वात में ध्वनि द्वारा चली गई दूरी, तो ध्वनि नहीं प्रकाश द्वारा चली गई दूरी, ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट हो जाएगा। प्रकाश वर्ष खगोलीय दूरी का मात्रक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? Calcium sulphate, calcium oxychloride, sodium bicarbonate, sodium chloride. तो आपका ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है C A O C L two. तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है, ये आपका ब्लीचिंग पाउडर का है। सोडियम बाइकार्बोनेट खाने वाला सोडा जो होता है यानी बेकिंग सोडा, वो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। NaCl आपका नमक होता है, साधारण नमक बोल सकते हैं, सिंपल सॉल्ट जो होता है वो आपका साधारण नमक होता है। और कैल्शियम सल्फेट जो है आपका ये जिप्सम है, जिप्सम। ठीक, तो कैल्शियम ऑक्सीसल्फाइड जो क्लोराइड होता है वो ब्लीचिंग पाउडर है, कैल्शियम सल्फेट जिप्सम है, सोडियम क्लोराइड, सोडियम बाई का क्लोराइड होगा यहाँ पे, सोडियम बाई क्लोराइड, वो भी क्लोराइड नहीं, ये गलत लिखा है, सोडियम बाई कार्बोनेट, ठीक है, N A two N A H C O three, sodium bicarbonate आपका बेकिंग सोडा होता है, यानी खाने वाला सोडा। और ये ऊपर ये भी गलत है, सोडियम क्लोराइड आपका साधारण नमक होता है, ठीक है, NaCl। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो गया आपका। नेक्स्ट, 18 कैरेट सोने में खरे सोने का प्रतिशत होता है। तो आपको पता है सोना जो है सबसे अच्छा कौन सा होता है? 24 कैरेट का। उसमें से 18 कैरेट, 24 में से 18 कैरेट का प्रतिशत आपसे पूछा है तो निकाल दीजिए, कितना आएगा? 75% आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। संतरे में बहुतायत में होता है vitamin C, vitamin A, vitamin B. तो यहाँ पे बहुतायत में आपका संतरे में विटामिन सी होता है, ऑप्शन ए। आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। Thank you.